तानाशाह होता है वो डरपोक होता है, जो नफरती होता है वो डरपोक होता है,
जी।
जो नफरती होता है वो डरपोक होता है। आप देख रहे हैं कि लोग कितने डरे हुए हैं। 40 की 40 सीट जो मांग रहे हैं bihar से, पहले तो bihar वासियों को यह बताना चाहिए कि आपने पिछली बार हमको 39 सीट दिया था तो मैंने आपको क्या दिया, किस मुंह से उनका नाम लेते हैं।
जी। जी।
यही भाजपा के लोग कर्पूरी जी की जिंदगी में क्या-क्या गालियां नहीं दी हैं। कर्पूरी, कर्पूरा, छोड़ गद्दी पकड़ अस्तूरा, कर्पूरी, आरक्षण की बात कहां से आई, कर्पूरी की मां, उन, उन शब्दों को मैं दोहरा नहीं सकता।
नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ धीरज सिंह। लोकसभा चुनाव की तारीखों के ऐलान से पहले बीजेपी के तमाम शीर्ष नेता bihar दौरे पर जा रहे हैं। हमारे साथ है RJD MLC कारी सोहेब जी। बीजेपी के तमाम नेता bihar दौरे पर जा रहे हैं। कल अमित शाह भी patna के पालीगंज में थे। वो एक ही दावा कर रहे हैं कि इस बार bihar में 40 की 40 सीट जो है bihar बीजेपी और एनडीए के खाते में जाएगी।
डर, दहशत,
जी।
जो तानाशाह होता है वो डरपोक होता है, जो नफरती होता है वो डरपोक होता है,
जी।
जो नफरती होता है वो डरपोक होता है। आप देख रहे हैं कि लोग कितने डरे हुए हैं। 40 की 40 सीट जो मांग रहे हैं bihar से, पहले तो bihar वासियों को यह बताना चाहिए कि आपने पिछली बार हमको 39 सीट दिया था तो मैंने आपको क्या दिया, विशेष पैकेज दिया, विशेष राज्य का दर्जा दिया, किस विभाग को पैसा दिया, बाढ़ में इतना, इतनी तबाही हुई उसमें हमने क्या दिया, bihar के लिए क्या किया, पहले ये इनको हिसाब देना चाहिए था।
जी। जी।
उसके बाद ये फिर बताते कि आपने 39 दिया तो मैंने ये ये दिया bihar को, bihar patna यूनिवर्सिटी को सेंट्रल यूनिवर्सिटी का दर्जा दिया कि नहीं दिया, नहीं दिया तो क्यों नहीं दिया।
जी।
वो जो वादा करके आए थे उसी, अ, मोतिहारी में जा करके कि अगली बार जब हम आएंगे तो इसी चीनी मिल के, अ, चीनी का चाय पिएंगे, तो वो चीनी मिल का चाय कब पी रहे हैं?
जी।
बेतिया में गए थे, बताना चाहिए था कि कब चालू होगा।
जी।
तो ये सब चीज़ पहले बताना चाहिए था, लेकिन काम तो किया नहीं कुछ। और तेजस्वी जी ने जो काम किया, जो काम इन्होंने 17 साल में नहीं किया bihar में, और यहाँ केंद्र में 10 साल से हैं, डबल इंजन की सरकार रही, कुछ नहीं कर पाए, वो उससे ज्यादा काम 17 महीने में तेजस्वी जी ने कर दिया।
जी। आप 17 महीने की उपलब्धि की बात कर रहे हैं, लेकिन अमित शाह कल गए तो उनका कहना है कि सोनिया गांधी और लालू प्रसाद यादव का एक ही लक्ष्य है कि सोनिया गांधी अपने बेटा को कैसे प्रधानमंत्री बनाए और लालू प्रसाद यादव अपने बेटे को कैसे मुख्यमंत्री bihar में बनाए।
<laughs> हंसी आती है।
जी।
वो अमित शाह जिसका एक नाकारा बेटा को बीसीसीआई का अध्यक्ष बना दिया, जिसको बोलने का भी रूल उर्दू नहीं है, चलने का ढंग नहीं है, वो आदमी परिवारवाद की बात करता है।
जी।
और वो आदमी, अरे राहुल गांधी और सोनिया गांधी के परिवार ने जो इस देश के लिए त्याग दिया है, इसके पूरे भाजपा में कोई एक आदमी बता दे, पूरे पूरे संघ में, पूरे भाजपा में एक आदमी बता दे जिसने देश की आज़ादी में कोई लड़ाई लड़ी हो।
जी।
आदरणीय लालू प्रसाद यादव जी की वो बात करते हैं, Lalu Yadav न होते तो नरेंद्र मोदी भी प्रधानमंत्री नहीं होते। Lalu Yadav ने ही इस देश में पिछड़ों को, दलितों को आवाज़ देने का काम किया, उनको हक हकूक दिलाने का काम किया। आज जितने भी देश भर में कोई भी पॉलिटिकल पार्टी में हो, वो Lalu Yadav का नाम अकेले में ज़रूर लेते हैं और उनको सैल्यूट ज़रूर करते हैं। Lalu Yadav जी ने जो bihar के लिए और देश के लिए किया है, मजाल था क्या पहले कोई बोल सकता था? मजाल था कोई कुर्सी पर बैठ सकता था, थाने में बैठ के जाके बात कर सकता था कोई? ये Lalu Yadav की जगह। लालू जी ने मानसिक गुलामी से आज़ाद कराने का काम किया। ये लोग तो गुलाम हैं, अंग्रेज के गुलाम थे, और ये लोग इनके पास चूंकि बोलने के लिए कुछ नहीं, कुछ किया ही नहीं है।
जी।
अब कहीं जाएंगे कुछ बोलने के लिए तो लोग पूछेगा भाई सालाना दो करोड़ रोजगार का बात था तो भाई बताओ दस साल में बीस करोड़ रोजगार कहाँ दिए?
जी।
कई करोड़ लोगों को तो इन्होंने बेरोजगार किया है। बीस लाख स्मॉल इंडस्ट्री इस देश में बंद हो गई है। सारे उद्योग, मतलब कुटीर उद्योग जो छोटे उद्योग करने वाले थे वो सब परेशान है। दो चार उद्योगपति को ये लोगों ने सब कुछ दे दिया, देश की सारी संपत्ति को बेच दिया इन लोगों ने।
जी।
सोलह लाख करोड़ रुपया इन लोगों ने उद्योगपतियों का माफ करने का काम किया है। जब ये सत्ता में आए थे केंद्र में तो उस वक्त भारत के ऊपर पचपन लाख करोड़ का कर्ज था, आज एक सौ तिहत्तर लाख रुपए का कर्जा है।
जी।
देश तो सवाल करेगा ना कि वो पैसा कहां गया। भाजपा के five star hotel type of, मतलब उनके कार्यालय बन रहे हैं पूरे देश के सभी जिलों में, वो पैसा कहां से आ रहा है?
जी।
डेढ़ लाख दो लाख रुपए का सूट आप पहन रहे हो, पैसा कहां से आ रहा है? देश खोखला हो रहा है और भाजपा मालामाल हो रही है।
जी। वो तो ये भी कह रहे हैं कि सत्रह महीने का जब आरजेडी का कार्यकाल था तो उस दौरान शराब माफिया और बालू माफिया का राज था। अब एनडीए की सरकार बनी है तो ऐसे लोगों को उल्टा लटका कर सीधा किया जाएगा।
<laughs> सारे सब जानते हैं कि सारे माफिया तो भाजपा में हैं। भाजपा ने पूरे देश के जितने भी अपराधी लोग थे, जितने भी घोटालेबाज, जितने भी माफिया है, सबको अपने यहां ले लिया है।
जी।
हमारे नेता ने कहा ना कि भाजपा वॉशिंग मशीन के साथ डस्टबिन भी हो गई है, तो सारे पार्टी के कचरे को अपने यहां ला रही है। इनके यहां तो जो आ जाए वो राजा हरिश्चंद्र हो गए।
जी जी। आखिर में एक सवाल है कि कर्पूरी ठाकुर को लेकर भी अमित शाह कहते हैं कि जब Lalu Yadav और कांग्रेस की सरकार केंद्र में थी तब उन्होंने कर्पूरी ठाकुर को सम्मान क्यों नहीं दिया? ये प्रधानमंत्री Modi और बीजेपी और एनडीए की सरकार की देन है कि उनको सम्मान दिया गया, भारत रत्न दिया गया।
कर्पूरी जी का नाम भाजपाइयों के जबान से अच्छा नहीं लगता है सुनना।
जी।
किस मुंह से उनका नाम लेते हैं? यही भाजपा के लोग कर्पूरी जी की जिंदगी में क्या-क्या गालियां नहीं दी हैं। कर्पूरी, कर्पूरा, छोड़ गद्दी पकड़ अस्तूरा, कर्पूरी आरक्षण की बात कहाँ से आई, कर्पूरी की माँ, उन उन शब्दों को मैं दोहरा नहीं सकता। क्या क्या गालियां नहीं दी हैं इन लोगों ने। जननायक कर्पूरी ठाकुर जी हों, चाहे देखिए पिछड़े हों, दलित हों, वो भाजपा उनको कभी हजम नहीं कर सकती। हाँ, चुनावी पिछड़ा हो जाता है, चुनावी दलित हो जाता है। जब चुनाव का समय आता है इनको पिछड़ा दलित सब याद आने लगता है। आदरणीय लालू प्रसाद यादव जी ने हमेशा से जननायक कर्पूरी ठाकुर जी को भारत रत्न देने का मांग करने किया और जननायक कर्पूरी ठाकुर के सच्चे वारिस को ही है तो आदरणीय लालू प्रसाद यादव जी हैं।
जी।
यही जननायक कर्पूरी ठाकुर जी ने जब आरक्षण देने का काम किया था तो यही भाजपा उनके सरकार को गिराने का काम किया था। यही भा, भाजपा है जब bihar में तेजस्वी जी नौकरी बांट रहे थे और देश भर में भाजपा नफरत बांट रही थी।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। ये आरजेडी एमएलसी कारी शोएब, दिल्ली से news4nation के लिए मैं धीरज सिंह।